आवाज़ की दुनिया के चाहने वाले सभी दोस्तों का स्टडी विथ फौजी फैमिली में मैं कमांडो आर के नायक हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि हम वीडियो सीरीज जो प्रारंभ कर रखी है वो है दोस्तों वर्ल्ड ज्योग्राफी से संबंधित, यानी वर्ल्ड ज्योग्राफी से संबंधित दोस्तों बहुत सारे वीडियो कवर किए गए हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों सबसे पहले आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। आज दोस्तों हम वर्ल्ड ज्योग्राफी चैप्टर नंबर 50 यानी दोस्तों वर्ल्ड ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर 50 आज हम पढ़ने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों विश्व के भूगोल से संबंधित 49 वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं, यानी दोस्तों आज हमारा अर्धशतक पूरा होने वाला है। तो दोस्तों अगर आपने इससे पहले वाले वीडियो नहीं देखे तो उन्हें जाकर अवश्य देख लें, क्योंकि दोस्तों आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी से संबंधित संपूर्ण जानकारी जो एग्जाम की दृष्टि से होनी चाहिए वो इन वीडियो के माध्यम से आपकी कवर हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या पढ़ने वाले हैं, इसमें दोस्तों सबसे पहले हम पढ़ेंगे घास के मैदान। अब दोस्तों घास के मैदानों से संबंधित भी एग्जाम में क्वेश्चन किस किस टाइप से पूछे जाते हैं उनके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी लेते हैं यहाँ पर। तो ये है दोस्तों, आप सबसे पहले देखेंगे कि घास के मैदानों को कितने भागों में हम बांट सकते हैं। तो उसके बारे में देखेंगे कि घास के मैदान है जो उन भूमियों को हम दो भागों में बांट सकते हैं। अब दो कौन कौन से भाग होंगे दोस्तों, एक तो होगा दोस्तों आपका शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान और दूसरा होगा उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। अब सबसे पहले इसमें देखेंगे हम सवाना घास के बारे में देखेंगे, कम्पोज घास के बारे में, लानोस के बारे में और लैंड पार्क के बारे में, और उसके बाद में पार्क लैंड के बारे में देखेंगे। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर प्रेयरी घास है, कंपास पम्पास कहाँ पाई जाती है उसके बारे में देखेंगे, वेल्ड घास कहाँ पर पाई जाती है, Downs है, स्टेपी है, टैगा है और उसके बाद में दोस्तों आपकी सेल्वास। यानी दोस्तों ये जितनी भी घास यहाँ पर बताई है इससे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जब भी दोस्तों इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपका क्वेश्चन है वो गलत नहीं होना चाहिए। और ये तभी संभव है जब दोस्तों इस वीडियो को आप बड़े ही ध्यान से सुनेंगे, साथ ही इसके नोट्स भी बनाते रहेंगे। और और उसके बाद में दोस्तों एटलस पर अगर हो सके तो किस किस महाद्वीप में कौन कौन से घास पाए जाते हैं उनको अगर एक बार नोट कर लिया तो आप कभी नहीं भूल पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान और उसमें दोस्तों सवाना, तुल्ले इन सब के बारे में देखेंगे। और यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे इन्हें अलग अलग देशों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। यानी दोस्तों ये जो घास के मैदान है इनके नाम अलग अलग है और देश भी अलग अलग है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे सवाना के बारे में। तो सवाना घास है उसको दोस्तों अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में जो घास के मैदान है उनको क्या कहते हैं, सवाना कहते हैं। उसके बाद में दोस्तों ब्राजील के अंदर जो घास के मैदान है उनको कहते हैं कम्पोज, और वेनेजुएला और कोलंबिया के अंदर दोस्तों जो घास के मैदान है उनको हम क्या कहते हैं, लानोज कहते हैं। और कभी-कभी क्वेश्चन इस टाइप से बन जाता है कि पार्कलैंड क्या है, तो ये दोस्तों घास के मैदान है और ये कहाँ पर है दोस्तों, अफ्रीका महाद्वीप में है। तो इससे संबंधित दोस्तों आपको जानकारी दी जाएगी और आप मेरे साथ बने रहिए दोस्तों, आपका एक भी क्वेश्चन घास के मैदानों से संबंधित गलत नहीं होगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं सवाना के बारे में। ये दो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये सवाना घास के मैदान है। उसके बाद में देखेंगे दोस्तों यहाँ पर कम्पोज के बारे में जो कि ब्राजील में है, और उसके बाद में आपका पार्कलैंड अफ्रीका महाद्वीप में। अब दोस्तों सवाना घास के बारे में सबसे पहले देख लेते हैं इसके बारे में। तो ये है दोस्तों आपके ये घास के मैदान उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। इनका क्षेत्र यानी दोस्तों कहाँ कहाँ पर ये फैला हुआ है, तो ये दोस्तों अफ्रीकी महाद्वीप में फैला हुआ है, जो कि संपूर्ण सहारा मरुस्थल जो कि उत्तर अफ्रीका और पूर्वी अफ्रीका तथा पश्चिमी अफ्रीका तक फैला हुआ है दोस्तों। ये आप देख सकते हो इस प्रकार से ये घास के मैदान फैले हुए हैं, सवाना घास के मैदान। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हो लानोस, ये उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। ये दक्षिणी अमेरिका के उत्तरी भागों में पाए जाते हैं दोस्तों। ये जो उत्तरी अमेरिका के ये वाले भाग हैं, इन भाग में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इन भागों के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये दक्षिणी अमेरिका के ऊपर वाले भाग कौन-कौन से हैं। तो ऊपर वाले में दोस्तों सबसे पहले आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको कोलंबिया और इक्वाडोर वगैरह यहाँ पर दिखाई देगा, बोलीविया। तो ये वाला जो भाग है दोस्तों इसका उत्तरी भाग, यानी ये तो रह गया दोस्तों हमारा दक्षिणी अमेरिका। और दक्षिणी अमेरिका में जो ऊपर वाला भाग है जिसमें एक तो आपका यहाँ पे वेनेजुएला है और एक है दोस्तों आपका कोलंबिया। और ये पर वेनेजुएला और कोलंबिया यहाँ पर दोस्तों जो घास के मैदान है उसके बारे में थी ये जानकारी। और अब दोस्तों यहाँ पर इन्हीं घास के मैदानों को और किस किस महाद्वीप में और किस किस नाम से जानते हैं वो भी दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं, क्योंकि दोस्तों कभी-कभी इसके क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। और मैं आशा करता हूं दोस्तों अगर आपने सही तरीके से इनको तैयारी करोगे तो आपका क्वेश्चन है वो गलत नहीं होगा। शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। अब दोस्तों हम यहाँ पर देखने वाले हैं शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। इन्हें भी दोस्तों अलग अलग देशों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। अब दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर इन घास के मैदानों को हम क्या कहते हैं, ये कहते हैं दोस्तों प्रेयरी घास के मैदान। अब अगर क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाए कि प्रेयरी घास के मैदान कहाँ पर है, तो दोस्तों अभी तो आप देख के यहाँ पर बता दोगे संयुक्त राज्य अमेरिका, लेकिन दोस्तों उस समय अगर संयुक्त राज्य अमेरिका, अर्जेंटीना और ऑस्ट्रेलिया इस तरह से दोस्तों कुछ नाम दिए दिए गए तो आप शायद हो सकता है कंफ्यूज में इसको गलत कर बैठो। लेकिन दोस्तों अगर इसको आप नोट करते रहेंगे, साथ साथ में रिवीजन करते रहेंगे तो आपका गलत नहीं होगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर Pampas घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं दोस्तों अर्जेंटीना में। उसके बाद में आपका वेल्ड, ये कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिणी अफ्रीका में। दक्षिणी अफ्रीका में कौन कौन से देशों में पाया जाता है? जिम्बाब्वे, बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिणी अफ्रीका में पाया जाता है। Downs Australia में पाई जाने वाली एक घास का मैदान है। और उसके बाद में दोस्तों आपका स्टेपी, ये कहाँ पाया जाता है? ये दोस्तों एशिया, और एशिया में कहाँ कहाँ पाया जाता है दोस्तों? यूक्रेन है, रूस है, चीन के मंचूरिया प्रदेश या फिर यूरेशिया में पाए जाते हैं। टैगा घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? यूरोप और एशिया। एशिया का कौन सा भाग है? साइबेरियाई भाग है, उसमें पाया जाता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो ये आपके सेल्वास घास के मैदान, ये दोस्तों दक्षिणी अमेरिका में, सेल्वास घास के मैदान ये दोस्तों दक्षिणी अमेरिका में पाए जाते हैं। अब दोस्तों इन्हीं घास के मैदानों से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम देख पा रहे हैं कि ये जो प्रेयरी घास के मैदान है, ये दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर इस तरह से ये प्रेयरी घास के मैदान आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रेयरी घास के मैदान शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। ये संपूर्ण उत्तरी अमेरिकी महाद्वीप है, जिसमें कौन कौन से देश है दोस्तों? कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका तथा मेक्सिको तक विस्तृत है। यानी दोस्तों ये जितने भी देश मैंने बताए आपको इनमें ये विस्तृत है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको बता देता हूँ मैं कनाडा कहाँ पे है। तो ये दोस्तों जो ऊपर वाला भाग आप देख पा रहे हो इसका ऊपरी भाग है, यहाँ पर है आपका कनाडा। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो ये जो मैप है इसमें आप देख लीजिए, आराम से समझ में आ जाएगा दोस्तों। तो ये दोस्तों इस तरह से यहाँ पर ऊपर वाला भाग कनाडा है और यहाँ पर दोस्तों इनके, तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप देख पा रहे हैं कि ये दोस्तों कहाँ पाए जाते हैं, कनाडा, उत्तरी अमेरिका और मेक्सिको। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ से नीचे तो दोस्तों दूसरे देश स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मेक्सिको। और मेक्सिको मेक्सिको के बाद में दोस्तों यहाँ तक आपको यूएसए देखने को मिलेगा और उसके बाद में ये कनाडा वाला भाग है। मतलब ये जो तीन देश है उत्तरी अमेरिका के दोस्तों, इन उत्तरी अमेरिका के जो देशों में घास के मैदान है इस प्रकार से पाए जाते हैं। इनको हम क्या कहते हैं दोस्तों, प्रेयरी घास के मैदान कहते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं पम्पा जो घास के मैदान है वो कहाँ पाए जाते हैं। ये घास के मैदान दोस्तों शीतोष्ण कटिबंधीय घास के अंतर्गत आते हैं और ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, जिसमें दोस्तों हम क्या कहते हैं लैटिन अमेरिका यानी मध्य दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप से अर्जेंटीना तक फैला हुआ है। अब दोस्तों ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, तो इसमें दोस्तों कहाँ कहाँ तक फैले हुए हैं वो देख लेते हैं दोस्तों।
उसके बाद में दोस्तों अब हम देखते हैं प्रेयरी घास के जो मैदान है कहाँ कहाँ पाए जाते हैं उसके बारे में देख लेते हैं दोस्तों। ये घास के मैदान शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है और ये दोस्तों संपूर्ण उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में है। और ये कहाँ कहाँ पे है दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका तथा मेक्सिको तक इसका विस्तृत है। यानी दोस्तों ये जो ऊपर वाला भाग आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले यहाँ तक दोस्तों मेक्सिको, जो कि यहाँ तक इस तरह से दोस्तों आपको ऊपर की तरफ ये देखने को मिलेगा आपको कनाडा, और कनाडा के बाद में दोस्तों यहाँ तक आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर यूएसए, और यहाँ पर है दोस्तों आपका मेक्सिको। यानी दोस्तों ये जो उत्तरी अमेरिका के महत्वपूर्ण जो कंट्री है तीन है, जिसमें एक तो कनाडा आ गया सबसे उत्तर में, और उसके बाद में दोस्तों अमेरिका आ गया, अमेरिका के बाद में मेक्सिको आ गया, और ये है दोस्तों आपके मेक्सिको की खाड़ी। तो मेक्सिको की खाड़ी से ऊपर दोस्तों ये वाला जो भाग है इसमें प्रेयरी घास के मैदान पाए जाते हैं। उसके बाद में दोस्तों पम्पास घास के मैदान, ये पम्पास कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? ये घास के मैदान है शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान जो है उनके अंतर्गत ये आते हैं। अब दोस्तों ये कहाँ पाए जाते हैं? ये दक्षिणी अमेरिका, जो कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसमें दक्षिणी अमेरिका में पाए जाते हैं। और दक्षिणी अमेरिका के अंदर दोस्तों एक ये आप देख पा रहे हो, ये है आपकी अमेजन नदी। ये अमेजन नदी है वो भी काफी महत्वपूर्ण नदी है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एक एंजिल जलप्रपात, इसके बारे में भी मैंने बताया था, तो आप दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये जो एंजिल जलप्रपात है वो कौन सी नदी पर है, ये दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं लेटिन अमेरिका में मध्य, जिसमें दोस्तों दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप से अर्जेंटीना तक फैला हुआ है। ये दोस्तों जो घास के मैदान है पम्पाज, ये यहाँ से दोस्तों मध्य अमेरिका से कहाँ तक है, ये वाला जो भाग है जहाँ पर अर्जेंटीना है वहाँ तक ये फैले हुए हैं। और उसमें दोस्तों अगर कोई भी क्वेश्चन घास के मैदानों के बारे में पूछा जाए तो आपका क्वेश्चन है वो गलत नहीं होना चाहिए किसी भी सूरत में। और ये तभी संभव है दोस्तों जब आप इसी प्रकार एटलस खोल के बैठ जाइए और उस एटलस में दोस्तों इसको मार्क कर लीजिए जहाँ जहाँ मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर वेल्ड के बारे में देख लेते हैं। ये घास के मैदान शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान जो कोई दक्षिणी अफ्रीका में पाए जाते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे दक्षिणी अफ्रीका, तो दक्षिणी अफ्रीका है दोस्तों यहाँ पर ये रह गया हमारा अफ्रीका महाद्वीप, और इसमें दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की तरफ तो यहाँ पर है आपका दक्षिणी अफ्रीका, और दक्षिणी अफ्रीका में दोस्तों यहाँ पर ये घास के मैदान पाए जाते हैं, तो ये भी आप नोट कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों Downs, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप पर विस्तृत घास के मैदान है, ये शीतोष्ण कटिबंधीय घास के तहत पाए जाते हैं। ये है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, इसमें ये मैदान पाए जाते हैं। और उसके बाद में दोस्तों ये जो घास के मैदान है इसके बारे में जानकारी ले लेते हैं। साथ ही दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से संबंधित दो महत्वपूर्ण सोने की खाने मैंने बताई थी इससे पहले वाले वीडियो में। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको लोकेशन बता देता हूँ, सिर्फ यहाँ पर दो महत्वपूर्ण खाने हैं दोस्तों, वो सोने के लिए प्रसिद्ध है। अब दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि वो कौन कौन सी दो खाने हैं, क्योंकि दोस्तों उसके बारे में मैंने इससे पहले वाले वीडियो में जहाँ पर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में पढ़ाया जा रहा था उसमें विस्तार से कवर किया था। तो मैं आशा करता हूं दोस्तों आपने वहां से उसको कवर भी किया होगा, नोट भी किया होगा। तो दोस्तों अब देर किस चीज़ की, आप कमेंट बॉक्स में उन दोनों खानों का नाम लिख दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं Downs के बारे में। ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप पर विस्तृत शीतोष्ण घास के मैदानों के तहत आते हैं। अब दोस्तों Cantebury के बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा। ये Cantebury क्या है दोस्तों, ये न्यूजीलैंड के अंदर क्या है, घास के मैदान है। और ये दोस्तों शीतोष्ण घास के मैदान है। ये घास के मैदान घने व गहरी हरी घास के मैदान होते हैं। अब दोस्तों न्यूजीलैंड कहाँ है, सबसे पहले दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, ये है अपना प्यारा सा कंट्री न्यूजीलैंड, जो कि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया से इस साइड में आप जाएंगे तो तस्मान सागर, और तस्मान सागर के पास में ये इस तरह से आपको देखने को मिलेगा न्यूजीलैंड। और यहाँ पर दोस्तों एक तस्मानिया भी है, इसके बारे में दोस्तों मैंने आपको ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप वाले क्लास में अच्छे से बताया था। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी जो घास के मैदानों से संबंधित है वो हम देख लेते हैं यहाँ पर। तो ये है दोस्तों आपका Steppe. Steppe क्या है दोस्तों, ये संपूर्ण यूरेशिया महाद्वीप पर विस्तृत घास के मैदान है। अब दोस्तों ये क्या क्या है और कहाँ कहाँ फैले हुए हैं, कैसे फैले हुए हैं, उसको देख लेते हैं। ये उत्तरी एशिया में शीतोष्ण कटिबंध घास के मैदानों के श्रेणी के तहत आते हैं। और ये दोस्तों दक्षिणी कटिबंधीय घास के मैदानों के की श्रेणी में भी आते हैं। और वेलगा, ये दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर यूरोप और एशिया। अब दोस्तों ये यूरोप वाला भाग है उसमें भी है, और यूरेशिया का मतलब दोस्तों यूरोप और एशिया दोनों महाद्वीप में फैला हुआ है। ये दोस्तों जो साइबेरिया आपको देखने को मिलेगा उसमें भी ये फैला हुआ है घास के मैदान। तो इस तरह से दोस्तों आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताना आपको एक और क्वेश्चन, क्यों क्वेश्चन ज़्यादा मैं अब क्यों पूछने लगा हूं, क्योंकि दोस्तों इससे पहले मैंने इन वीडियो के बारे में या फिर जो जो मैं पूछ रहा हूं उसके बारे में मैंने पढ़ा रखा है, इसलिए मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं। तो यहाँ पर आपको कमेंट बॉक्स में बताना दोस्तों ये कौन सा झील है या कौन सा सागर है जो कि कितने प्रतिशत सूख चुका है वो भी दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे तो बहुत ही अच्छी बात होगी। तो अब दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये घास के मैदानों से संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी थी और आपको दोस्तों इससे संबंधित कोई भी डाउट हो तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखकर कोई भी डाउट है वो पूछ सकते हैं, ताकि दोस्तों आपको एग्जाम के अंदर कोई भी कंफ्यूज ना हो। जब तक दोस्तों आप इनकी रिवीजन करते रहिए, मैं अगला वीडियो लेकर शीघ्र ही हाजिर होता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।